नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम Bablu वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। हम स्टार्ट करने वाले हैं यहाँ पर BA second semester, ठीक है। बीए यहाँ पर हमारा चल रहा था सेकंड सेमेस्टर और इसमें हम पढ़ रहे थे हिस्टोरी। क्या पढ़ रहे हैं भाई? हम यहाँ पर पढ़ रहे थे हिस्टोरी, ठीक है। तो हिस्ट्री पढ़ रहे थे, इसमें हमने यूनिट नंबर सेकंड की ओर बढ़ चुके हैं और हम पढ़ रहे हैं यूनिट नंबर सेकंड का थर्ड क्वेश्चन। हमने गुलाम पढ़ लिया, खिलजी पढ़ लिया, हम तुगलक की ओर बढ़ चुके हैं। तुगलक वंश का प्रथम शासक गयासुद्दीन तुगलक, अंतिम शासक नसरुद्दीन, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो बात करते हैं तुगलक वंश के पतन के कारणों की विवेचना कीजिएगा, ठीक है। ये वेरी इंपॉर्टेंट है, ये ऐसा क्वेश्चन है जो बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। तुगलक वंश के पतन के कारणों की विवेचना कीजिएगा, तो आपको अच्छी प्रकार से आराम से क्वेश्चन को सुनना है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। फिरोज तुगलक की मृत्यु के पश्चात से ही तुगलक वंश का पतन प्रारंभ हो गया। उसकी मृत्यु के पश्चात उसे सभी उत्तराधिकारी, जो उत्तराधिकारी हुआ करते थे वो कैसे हुए? अयोग्य सिद्ध हुए और वे अपने साम्राज्य को संगठित करने में असफल रहे। फलतः धीरे धीरे विशाल तुगलक साम्राज्य छिन्न भिन्न होता चला गया। तुगलक वंश के पतन के लिए निम्नलिखित कारण उत्तरदायी थे। कौन कौन से कारण उत्तरदायी थे उसके बारे में देखेंगे। पहले की बात करेंगे साम्राज्य की विशालता। अब साम्राज्य विशाल होगा तो उसको संभालने में कठिनाइयां होंगी। इतिहासकारों के अनुसार तुगलक वंश के पतन के प्रमुख कारण तुगलक साम्राज्य का अत्यधिक विशाल हो जाना था। एम एस अयंगर के शब्दों में साम्राज्य का भारीपन और उसके भिन्न भागों में संचार की कठिनाइयों ने प्रांतीय गवर्नर थे का स्वतंत्रता की ओर मार्गदर्शित किया। मतलब जो प्रांत थे, छोटे छोटे प्रांत जो हुआ करते थे, वो क्या हुए, अपने आप में स्वतंत्र होने चाहते थे। उस काल में परिवहन के साधन बहुत कम तथा दिल्ली से दूर के जो प्रदेश थे उन पर नियंत्रण रखना एक कठिन कार्य हुआ करता था। तो उनमें अपनी अपनी रियासतों को शामिल कर लिया। फिर फिर बात करते हैं योग्य सेनापति और मंत्रियों का अभाव। तुगल तुगल बात करते हैं तुगलक सुल्तान के पास योग्य सेनापति और मंत्रियों का अभाव था। तुगलक कालीन मंत्री और सेनापति स्वा, स्वामी भक्त न होकर षड्यंत्रकारी थे और अपनी स्वार्थ सिद्ध में ही कैसे रहते थे, लगे रहते थे, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे, दुर्लभ सैन्य संगठन के बारे में बात करते हैं। फिरोज तुगलक ने सैन्य संगठन में जो परिवर्तन किए उसके परिणाम स्वरूप सैन्य अत्यधिक दुर्बल हो गई। उसने सैनिकों के पदों में वंशानुगत बना दिया, ठीक है। सैनिकों का जो पद हुआ करता था वो कैसा बना दिया, वंशानुगत बना दिया। और वृद्ध सैनिकों को सेना से अलग कर दिया, सेनापतियों को जागीर देकर सेना को दुर्बल बना दिया। कैसा बना दिया? जागीर देकर, क्योंकि जो <clears throat> आपने पढ़ा होगा अलाउद्दीन खिलजी के बारे में। तो अलाउद्दीन खिलजी ने क्या कर दिया था, जो जागीर प्रथा थी उसको खत्म कर दिया था और डायरेक्टली वेतन दिया था उसने। तो उसी प्रकार से यहाँ पर भी हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर उसने डबल कर दिया था। फिर फिरोज शाह तुगलक ने क्या किया, जागीरें वापस कर दी और जागीर प्रशासन वहाँ पर ला दिया। तो उस वजह से भी जो प्रशासन थी, सेना थी, वो कैसे हो गई, दुर्बल बन चुकी थी। अब बात करते हैं स्वार्थी प्रांतीय और सूबेदार प्रांत के बारे में। सूबेदार जब जब प्रांतीय सूबेदार जब जब केंद्रीय शक्ति की दुर्बलता को देखते तब तब वे विद्रोह कर देते थे। सूबेदार प्रार्थी महत्वाकांक्षी और अवसरवादी थे, उनमें राष्ट्रीय भावना का अभाव था। तुगलक सुल्तानों की अयोग्यता का लाभ उठाकर उसके सूबेदारों ने अपनी स्वतंत्रता की घोषणा कर दी और कई प्रांत स्वतंत्र भी कर दिए, ठीक है। अब बात करते हैं दास प्रथा को प्रोत्साहन देना। फिरोज शाह तुगलक, एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बनता है कि सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा दासों की संख्या किस साम्राज्य में थी? तो आपको ध्यान रखना है फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में सबसे ज्यादा दासों की संख्या हो चुकी थी, ठीक है। तो तुगलक, फिरोज तुगलक ने अपने काल में दास प्रथा को विशेष प्रोत्साहित किया। परिणाम स्वरूप शासन के, शासन में दासों की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती गई। कुछ दास, कुछ दासों को तो भिन्न प्रांतों में महत्वपूर्ण पदों पर भी नियुक्त किए गए। धीरे धीरे दासों में अपनी शक्ति को बढ़ा लिया और राजनीति में हस्तक्षेप करने लगे। फिरोज तुगलक की मृत्यु के पश्चात उन्होंने तुगलक साम्राज्य के विरुद्ध विद्रोह कर दिया और कुछ अन्य विद्रोहियों का भी साथ देने लगे। तो इस प्रकार से दास प्रथा सबसे ज़्यादा इसमें बढ़ चुकी थी और उसके बाद उन्हीं दासों ने तुगलक वंश का भी अतन, आ, पतन करना चाहा, ठीक है, और भी हो भी जाता है। तो बात करते हैं मोहम्मद बिन तुगलक की। मोहम्मद बिन तुगलक की अव्यवहार नीति। मोहम्मद बिन तुगलक की योजनाओं में दिल्ली सल्तनत को जोड़ों, जड़ों को खोखला कर दिया, क्योंकि मोहम्मद तुगलक क्या करता था, दिल्ली से दौलताबाद राजधानी ले जाना चाहता था, मगर वो हुआ नहीं। सल्तनत बिल्कुल डाउन हो चुकी थी, जो कोषागार था वो खाली हो चुका था, तो इसी वजह से तुगलक वंश भी वो ना टिक चुका, ठीक है। तो बात तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक की योजनाओं ने दिल्ली सल्तनत की जड़ों को खोखला कर दिया। राजधानी को दिल्ली से देवगिरी ले जाना, दोबारा से कर वृद्धि, तांबे के सिक्के चलवाना, खुरासान और कराजल पर आक्रमण आदि योजनाओं ने सल्तनत के राजकोष को खाली कर दिया और प्रजा विरोधी करने लगी। बात करते हैं देसी और विदेशी अमीरों के पृथक होने से तुगलक सल्तनत के पतन के मार्ग प्रस्त हो गए, ठीक है। तो इस प्रकार से ये हो जाता है मोहम्मद बिन तुगलक का व्यवहार नीति के बारे में भी ये कार्ड एक ये हो जाता है। बात करते हैं फिरोज तुगलक का उत्तरादायित्व, ठीक है, उत्तरदायित्व। तो तुगलक वंश के पतन में सुल्तान फिरोज तुगलक का भी हाथ रहा। उसकी जागीर प्रथा, क्योंकि जो सैनिक थे उस समय जागीर प्रथा नहीं चलती थी जब खिलजी था, खिलजी ने बंद कर दी थी, इसने फिरोज शाह तुगलक ने जागीर प्रथा को रिलीज कर दिया दोबारा। तो उसकी जागीर, जागीर प्रथा का, जागीर प्रथा, दास प्रथा और राजनीति में उलेमाओं को मध्यस्थता आदि भी सुल्तान के पतन के लिए जिम्मेदार थे। सुल्तान के विद्रोही सूबों को अधिक बनाने के लिए उसने अमीरों की बात नहीं मानी। वास्तव में वह कोमल हृदय का होने के कारण खून बहाने का विरोधी था। इस कारण वह विद्रोहियों को कुचलने में असफल रहा। परिणाम स्वरूप सुल्तान का पतन, सुल्तान का पतन आवश्यक था। भाई सुल्तान के लिए तो खून कच्चर करना बहुत लाजमी हो जाता है, ठीक है। बात करते हैं तुगलक सुल्तानों की धार्मिक नीति। तुगलक सुल्तानों की धार्मिक नीति। तो तुगलक वंश का प्राय सभी सुल्तान धार्मिक पक्षपात की नीति पर चलते चलने वाले थे। हिंदू प्रजा का सब हिंदू प्रजा के साथ बुरा व्यवहार करते थे। फिरोज तुगलक ने तो धार्मिक अहिष्णुता की नीति चरम सीमा पर पहुंचा दी थी। हिंदुओं से कठोरतापूर्वक जजिया धार्मिक कर वसूले जाते थे। उनके अनेक मंदिर तोड़ दिए गए। इस प्रकार के कार्यों के परिणाम स्वरूप हिंदुओं ने भी अपने को शासन का अंग नहीं समझा। वे दास अपने को अपमानित अनुभव करते रहे। हिंदुओं ने भी सुल्तान को हृदय से समर्थन नहीं दिया। तो ये भी एक कारण हो जाता है। बात करते हैं फिरोज तुगलक के अयोग्य उत्तराधिकारी। तो फिरोज तुगलक के उत्तराधिकारी बड़े अयोग्य और विलासी थे। बड़े बड़े सरदारों के ने षड्यंत्रों के द्वारा उन्हें अपने हाथों की कठपुतली बना लिया था। फिरोज तुगलक की मृत्यु के पश्चात उसके सभी उत्तराधिकारी अयोग्य सिद्ध हुए और साम्राज्य को संगठित करने में असफल रहे। उनकी अयोग्यता का लाभ उठाकर अनेक प्रांतीय शासक प्रसन्न हो गए और तुगलक साम्राज्य छिन्न भिन्न हो गया। बात करते हैं तैमूर पर आक्रमण। भैया वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तैमूर पर आक्रमण। ध्यान रखना तेरह सौ अट्ठानवे में होता है तैमूर पर आक्रमण। ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बार बार कंपटीशन एग्जाम की बात करें आपके एग्जाम में पूछा हुआ है। तो तैमूर पर आक्रमण तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में समरकंद के शासक तैमूर लंग ने दिल्ली पर आक्रमण किया। इस आक्रमण ने तुगलक वंश का अंतिम शासक नसरुद्दीन मोहम्मद बुरी तरह पराजित हुआ और यहीं से हमारा क्या होता है, तुगलक वंश समाप्त हो जाता है, ठीक है। क्योंकि तैमूर का जो आक्रमण है वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है तुगलक वंश के खात्मे के लिए, ठीक है। तो तैमूर कर आक्रमण तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में समरकंद के शासक तैमूर लंग ने दिल्ली पर आक्रमण कर दिया। इस आक्रमण ने तुगलक वंश का अंतिम शासक नसरुद्दीन बुरी तरह पराजित हो गया और तैमूर ने दिल्ली पर अधिकार कर लिया। चौदह सौ तेरह ईस्वी में नसरुद्दीन महमूद की मृत्यु के साथ ही तुगलक वंश का पतन हो गया, ठीक है। अब बात करते हैं दिल्ली सल्तनत के इतिहास में तुगलक वंश का साम्राज्य भारत में सबसे अधिक विस्तृत था। गयासुद्दीन तुगलक ने अलाउद्दीन खिलजी की दक्षिण विजय का पूरा लाभ उठाया और उसने उसे दिल्ली सल्तनत के अधीन कर लिया, परंतु उसी समय से तुगलक वंश का पतन और तुगलक साम्राज्य का विघटन प्रारंभ हुआ और अंत में नसरुद्दीन मोहम्मद जो बन जो इस वंश का अंतिम शासकता के साथ में न सुल्तान की प्रतिष्ठा शेष रही और न उसका साम्राज्य। उसके बारे में कहा गया है कि संसार के स्वीकार स्वामी का शासन दिल्ली के पालक तक फैला फैला है। इस प्रकार विभिन्न परिस्थितियों के कारण तुगलक वंश का पतन हुआ। मोहम्मद बिन तुगलक और फिरोज शाह जैसे शासक भी इसके लिए उत्तरदायी थे, परंतु मूलतः फिरोज तुगलक के अधिकारियों की अयोग्यता ही उसके लिए उत्तरदायी थी। अगर मूलतः की बात करें तो फिरोज शाह तुगलक की ही थी, क्योंकि लास्ट में कौन बना रहा? फिरोज शाह तुगलक, जो एक निर्बल बात करते हैं, निर्बल, निर्बल ही कहो, जो खून खच्चर को नहीं देखना चाहता, विद्रोहियों को दमन नहीं कर सकता, वो क्या है, एक निर्बल ही है। तो फिरोज शाह तुगलक वैसे बात करें बहुत फेमस है, मगर वैसे एक निर्बल शासक हुआ करता था। कैसा? निर्बल शासक हुआ करता था। ये एक बड़ी ही तुगलक वंश के खात्मे की एक प्रकार से नींव डाल देता है, ठीक है, फिरोज शाह तुगलक। तो ये इसके बाद में नसरुद्दीन बनता है तो वहां पर खात्मा हो ही जाता है। तो हमने क्या क्या पढ़ा? हमने दिल्ली सल्तनत के अंदर क्या पढ़ चुके हैं? गुलाम पढ़ लिया, गुलाम पढ़ लिया, गुलाम, खिलजी, ठीक है, खिलजी, उसके बाद हमने तुगलक भी पढ़ लिया, तुगलक। अब उसके बाद आ जाएगा हमारा सैयद वंश। अगर सैयद वंश जो है वो आपके एग्जाम के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मगर फिर भी हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा इसको देख लेते हैं। देखो, गुलाम वंश का प्रथम शासक कौन था? ऐबक था, ठीक है, ऐबक। अंतिम शासक कौन था? ऐबक। अंतिम शासक कौन था? अंतिम शासक हो जाता है तुम्हारा गुलाम वंश का कैकुबाद। क्या था? कैकुबाद हो जाता है, जो बलबन का पोता हुआ करता था। खिलजी वंश का प्रथम शासक कौन था? गया बात करते हैं फिरोज शाह, नहीं, आ, खिलजी वंश का प्रथम शासक कौन था? अलाउद्दीन से पहले जलालुद्दीन खिलजी। कौन था? जलालुद्दीन खिलजी, जलालुद्दीन खिलजी हुआ करता था। खिलजी वंश का अंतिम शासक कौन था? खुसरो शाह, इसे सुसरो शाह भी कहते हैं। क्या कहते हैं? सुसरो शाह भी कहते हैं, सुसरो शाह भी कहते हैं। उसके बाद तुगलक वंश का प्रथम शासक कौन था? गयासुद्दीन तुगलक था। कौन था? गयासुद्दीन, गयासुद्दीन तुगलक हुआ करता था, ठीक है। उसके बाद अंतिम शासक कौन हो गया? अंतिम शासक हो नसरुद्दीन। कौन सा हो गया? अंतिम शासक हो गया नसरुद्दीन, नसरुद्दीन, ठीक है। अंतिम शासक नसरुद्दीन शाह हो गया, नसरुद्दीन शाह इसका पूरा नाम है। उसके बाद सैयद वंश का प्रथम शासक कौन हो जाता है? ये हो जाता है खिज्र खां। कौन था? सैयद वंश का प्रथम शासक, ध्यान रखना, खिज्र खां हो जाता है। सैयद वंश का अंतिम शासक कौन था? आलम शाह। कौन था? आलम शाह, आलम शाह, ठीक है। तो इस प्रकार से ये आपको याद रखना है, प्रथम शासक अंतिम शासक, प्रथम शासक अंतिम शासक, ये तो आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये मैंने सारे बता दिए। गुलाम वंश का प्रथम शासक ऐबक, अंतिम शासक कैकुबाद। खिलजी वंश का प्रथम शासक गयासुद्दीन फिरोज, जलालुद्दीन खिलजी, अंतिम शासक सुसरो शाह, इसे हम खुसरो शाह भी कहते हैं। बात करते हैं तुगलक वंश का प्रथम शासक गयासुद्दीन तुगलक, अंतिम शासक नसरुद्दीन, सैयद वंश का प्रथम शासक खिजर खां और अंतिम शासक आलम शाह, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, गुलाम, खिलजी, तुगलक, सैयद। अब कौन आएगा? अब आएगा लोधी वंश। क्या आएगा? अब हमारा देखने को मिलेगा लोधी वंश। लोधी वंश का पहला शासक होता है बहलोल लोधी। कौन होता है?
बहलोल लोदी, और उसका बहलोल लोदी की बात करते हैं, बहलोल लोदी अंतिम शासक तुम्हारा बनता है जो बनता है सिकंदर लोदी, ठीक है, बहलोल लोदी। और इसे कहेंगे अंतिम शासक जो आपका युद्ध देखने को मिलेगा बाबर और सिकंदर लोदी, सिकंदर लोदी के बीच आपको युद्ध मिलेगा किसका? पानीपत का पहला युद्ध, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा उसके बाद दिल्ली सल्तनत अंत हो जाता है। तो अब हम यहाँ पर कहाँ बढ़ेंगे? सिकंदर लोदी, बहलोल लोदी, और ये हो जाएगा इब्राहिम लोदी, इब्राहिम लोदी कौन हो जाएगा? इब्राहिम, इब्राहिम लोदी। अंतिम शासक कौन था? इब्राहिम लोदी। तो ये आपके हो जाते हैं दिल्ली वंश के प्रथम शासक, अंतिम शासक, मैंने सारे पढ़ा दिए, ठीक है। अब हम देखो पहली बात है हमने तुगलक वंश खत्म कर दिया, सैयद वंश आपको बहुत कम देखने को मिलता है, तो आपको लोदी वंश अब हम पढ़ेंगे, ठीक है। क्या पढ़ेंगे? लोदी वंश के अगले क्वेश्चन हम लोदी वंश की ओर चलेंगे, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करना। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।